हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Rk स्टडी पे, और मैं हूं रविंद्र कुमार। आज जो हम लोग जिस सब्जेक्ट पे बात करने वाले हैं database management system, ठीक है। लेसन वन मेरा चल रहा था, हम लोग का लेसन वन चल रहा था, उसमें आज सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इम्पोर्टेंट ये है Client server architecture, जिसको हम लोग Client server model के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम लोग सिर्फ समझेंगे Client server model होता क्या है, ठीक है। तो आज इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे हम आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे आपका जो क्लास चल रही है Energy Conservation की, जो सभी ब्रांच में कंपलसरी है, database management system का तो चल ही रहा है, ऑपरेटिंग सिस्टम की क्लास चल रही है, और आपका जो स्टार्ट होने वाली है ई कॉमर्स डिजिटल मार्केटिंग की और यूनिवर्स ह्यूमन वैल्यू की, ठीक है। फ्री Pdf के लिए हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम के यहाँ पे नाम दिया हुआ है। और हमारे से बात करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम हो तो स्पेशली आप हमको डीएम कर सकते हैं या इंस्टाग्राम, वहाँ आप जाके फॉलो कर लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले आज गाइज हम लोग समझेंगे कि क्लाइंट मतलब Client server क्या होता है। सबसे पहले ये समझेंगे Client server होता क्या है, इसके बाद फिर हम उसके जो विशेषताएं हैं, प्रॉपर्टीज हैं, उनके बारे में हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो क्लाइंट और सर्वर, यहाँ पे हम थोड़ा सा डिफिनेशन पढ़ेंगे, इसके बाद हम आपको समझा समझाने की कोशिश करेंगे। तो Client server architecture, क्लाइंट और सर्वर ध्यान में रखिएगा, ये दो शब्द यहाँ पे बात की जा रही है, क्लाइंट की, एक सर्वर की बात की जा रही है, ठीक है। Client server architecture में क्लाइंट और सर्वर एक नेटवर्क आर्किटेक्चर है। क्या है? नेटवर्क आर्किटेक्चर, ठीक है, जिनमें नेटवर्क पर प्रत्येक कंप्यूटर या तो क्लाइंट या सर्वर होता है। प्रत्येक कंप्यूटर क्या हो सकता है, या तो वह क्लाइंट होगा या तो वह क्या होगा, सर्वर होगा। हम लोग दो ही का बात करेंगे, या तो ये वो क्या हो जाएगा, क्लाइंट होगा, या तो ये फिर क्या हो जाएगा, सर्वर हो सकता है, ठीक है। जिनमें सर्वर क्लाइंट द्वारा उपभोग उपभोग किए जाने वाले अधिकांश संसाधनों और सेवाओं को होस्ट करता है तथा वितरित करता है और प्रतिबंध करता है। इस प्रकार के आर्किटेक्चर में नेटवर्क या इंटरनेट कनेक्शन पर केंद्रीय सर्वर से जुड़ी एक या एक से अधिक क्लाइंट कंप्यूटर होते हैं। अब हम लोग यहाँ से बात को समझेंगे फिगर के माध्यम से, ठीक है। ये क्या कह रहा है, तो देखिए गाइज, यहाँ पे आपका ये आपका सर्वर है, क्या है, सर्वर है, ठीक है, और ये आपका क्लाइंट है। दो ही के हम लोग की बात करनी है, एक आपका है क्लाइंट और एक दूसरा क्या है आपका सर्वर, ठीक है। इन दोनों की जो बीच की कड़ी है, जिस माध्यम से ये दोनों कार्य करते हैं, वो है आपका इंटरनेट, ठीक है।
ये क्या है आपका इंटरनेट है, ठीक है। तो आपका जो सर्वर होता है वो एक होता है जहाँ से सारे बहुत सारे क्लाइंट होते हैं जो सारे लोगों को क्या करता है, इसके भेजे हुए अनुरोध को एक्सेप्ट करता है, ठीक है। किसके माध्यम से, तो इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है। इसमें कितने कड़ी हैं, दो कड़ी हैं, कौन-कौन से, क्लाइंट और सर्वर, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे पूरा लिखा गया है, पढ़ते हैं हम। Client server architecture को नेटवर्किंग कंप्यूटर मॉडल या Client server नेटवर्क के रूप में भी जानते हैं। देखिए नेटवर्किंग मॉडल क्या है, नेटवर्क भी वही होता है, क्योंकि नेटवर्क का मतलब क्या होता है, जुड़ाव होता है, ठीक है। हम लोग नेटवर्क जब पढ़ेंगे तो उसमें तीन प्रकार से पढ़ते हैं, एल ए एन माने लैन, वैन, ठीक है, लैन, फिर आपका हो जाएगा वैन और आपका मैन। ये मुख्यतः तीन प्रकार के पढ़ेंगे, होते तो बहुत सारे हैं लेकिन मुख्यतः तीन प्रकार के पढ़ेंगे। पहला आपका है वो लोकल एरिया नेटवर्क है, ठीक है। फिर यहाँ आप दूसरा आपका मेट्रोपोलिया एरिया नेटवर्क होता है, फिर एक वाइड एरिया नेटवर्क होता है, ठीक है। जो कि लोकल एरिया नेटवर्क होता है उसका क्षेत्रफल कम होता है, उससे ज़्यादा ये एम ए एन का होता है और सबसे ज़्यादा डब्ल्यू ए एन का होता है। तो जब नेटवर्क पढ़ेंगे तो वही होगा। तो सेम वही चीज़ है यहाँ पे क्लाइंट और सर्वर के, सर्वर की बात, ठीक है। तो Client server भी एक नेटवर्क ही है जो क्या करता है कि एक जहाँ सर्वर रहता है वो सारे को क्या करता है, बहुत सारे क्लाइंट को क्या अपना आउटपुट देता है, यानी इस किस माध्यम से, तो इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है। अभी और हम फिगर देखेंगे तो उसमें बहुत अच्छे से समझेंगे। तो वही यहाँ पे बताया गया था, आप लोग ये पूरा पढ़ ली। अनुरोध और सेवाएं नेटवर्क पर वितरित की जाती है, सभी किस पे की जाती है, इंटरनेट पे। कंप्यूटर, कंप्यूटर या disk drive file server, print server या नेटवर्क यातायात यानी नेटवर्क सर्वर के प्रबंध के लिए समर्पित क्रियाएं हैं। क्लाइंट पीसी या वर्क स्टेशन है जिस पर उपभोक्ता एप्लीकेशन चलाते हैं। Client server के लिए सर्वर पर भरोसा करते हैं जैसे फाइल, डिवाइस और यहाँ तक कि प्रोसेसिंग पावर। इसका कहने का मतलब यहाँ पे देखिए, इस फिगर में आपको बहुत सारे अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए कहने का इसका मतलब है कि Client server model में ये आपका यहाँ पे ये सर्वर जो है ये आपका हो गया, जिसको हम लोग बोलते हैं मैनेजर बोल सकते हैं। इसको क्या बोल सकते हैं, मैनेजर। क्यों बोलेंगे, क्योंकि ये देखिए क्या कर रहा है कि ये सारे को हैंडल कर रहा है। क्या कर रहा है, हैंडल कर रहा है, ठीक है। तो उसी आ, उसी स्थान मतलब माध्यम से बताया जा रहा है इसमें कि ये जो आपका सर्वर है इसको हम लोग बोलते बोल सकते हैं इंटरनेट का। ये क्या हो जाएगा आपका एक Client server model का ये सर्वर जो हो ये आपका क्या हो जाएगा, एक स्टेशन बनाया जाता है। जैसे हम लोग का रेलवे स्टेशन होता है जहाँ से वहीं से हमारा टिकट कटती है, वहीं पे ट्रेन रुकती है, वहीं से जाना होता है। उसी उसी हिसाब से यहाँ पे ये सर्वर होता है जो कि सारे कंप्यूटर, स्मार्टफोन, लैपटॉप जो भी हो, कुछ भी हो, तो वो हमारे क्लाइंट होते हैं। ये क्या हो गए, ये हमारे क्लाइंट है जो हमारे सर्वर को कनेक्ट करते हैं और इंटरनेट के माध्यम से हमें जो भी यूज होता है ये करते हैं हम, ठीक है। तो वही यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है कि ये हमारा ये क्या हो जाता है, वर्क स्टेशन हो जाता है, जहाँ पे हम लोग सारे इंटरनेट से जुड़े जितने भी डिवाइस होते हैं वो चलाने में हमको उपयोग करता है। कहाँ से, सर्वर से, किस माध्यम से, तो आपको इंटरनेट के माध्यम से। ये आपका वर्क स्टेशन हो गया। माध्यम हमारा इंटरनेट है, नेटवर्क है, जिसके माध्यम से हम लोग ये जो क्लाइंट है ये हम लोग अपना वर्क करते हैं। I hope कि Client server architecture क्या होता है समझे होंगे, ठीक है। आपको फिगर, यही फिगर बनाना है, इन दोनों में से कोई भी फिगर बना सकते हैं और इसी जो हम जैसे बात बोल रहे हैं वैसे आप समझा सकते हैं। ये आपका Client server model हो गया, ठीक है। इतिहास बहुत सारा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं और पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब थोड़े सा हम Client server की प्रक्रियाएं के बारे में पढ़ लेते हैं। तो Client server एक कंप्यूटर सिस्टम है जो किसी तरह नेटवर्क के जरिए अन्य कंप्यूटर पर सर्विसेज एक्सेस करता है। क्या करता है, जैसे कि मान लीजिए एक हमारा ये कंप्यूटर है और एक यहाँ पे कंप्यूटर है, तो इस माध्यम से माने ये हमारा, मान लीजिए ये आपका सर्वर हो गया, ठीक है। तो इस माध्यम से हमको इस माध्यम में क्या कराता है, मतलब दूसरे कंप्यूटर को एक्सेस कर सकते हैं, वहाँ हम उसे चला सकते हैं, ठीक है। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो सर्वर को संदेश भेजता है और सर्वर उस पर कार्य को पूरा करता है। क्लाइंट प्रोग्राम आमतौर एप्लीकेशन इंटरफेस प्रबंध कराता है। अब समझिएगा बात को, जैसे कि यहाँ पे आपका कह रहा है कि यहाँ पे मान लीजिए ये हमारा आपका सर्वर हो गया, ठीक है, ये आपका सर्वर हो गया, यहाँ पे हमारा कंप्यूटर है। तो ये क्या कराता है कि जो हमारे ये यूजर हैं, ठीक है, ये यूजर क्या इसको क्लाइंट भी बोल सकते हैं। तो ये जो मेरे क्लाइंट हैं इनको सुविधा प्रदान कराना ये सर्वर का वर्क होता है, ठीक है। किसके माध्यम से, तो इंटरनेट के माध्यम से, ठीक है। ये क्या कराएगा, सुविधा प्रदान कराएगा, यही इसकी क्लाइंट की प्रक्रिया है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लिखे हुए हैं, तो देखिए यहाँ पे क्लाइंट प्रक्रिया स्थानीय संसाधनों का प्रबंध भी करती है जो उपयोगकर्ता मॉनिटर, मॉनिटर जानते होंगे, कीबोर्ड, मॉनिटर कैसे बनता है, जैसे जो कंप्यूटर होता है, ये आपका मॉनिटर हो गया, कीबोर्ड हो गया, ठीक है, कीबोर्ड में लिखा होता है इस तरह, और आपका हो गया सीपीयू, सीपीयू भी आप जानते होंगे, ठीक है, तो सीपीयू आपका इस तरह होता है। अब हम लोग बात इंटरैक्ट करता है, इंटरेक्ट माने इसको जोड़ता है। क्लाइंट वर्क स्टेशन के प्रमुख तत्वों में से एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस माने G U I, graphical user interface, ये आपको इंटरनेट पे देखने को मिल जाता है। जैसे कि अब हम आपको समझा देते हैं कि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता क्या है। Client server जैसे क्लाइंट वर्क स्टेशन के प्रमुख तत्व है। तो वर्क स्टेशन मतलब जहाँ पे सर्वर होगा, तो सर्वर आपका कहाँ पे है, जैसे कि मान लीजिए सैटेलाइट हम लोग जो ऊपर भेजते हैं, ठीक है, सैटेलाइट ऊपर जो भेजते हैं, जो छोड़ते हैं सैटेलाइट, तो उसी से हम लोग को कनेक्ट होकर इंटरनेट आता है, तो वही हमारा क्या हो गया, वर्क स्टेशन हो गया। किसका वर्क स्टेशन हो गया, तो वर्क स्टेशन आपका हो गया, आ, वर्क स्टेशन आपका हो गया Client server के, ठीक है, आपका हो गया सर्वर का स्टेशन। किसका हो गया, सर्वर का स्टेशन, ठीक है। अब उससे क्या करेंगे कि क्लाइंट हम लोग इंटरनेट आसानी से चला सकते हैं। क्या कर सकते हैं, आ-, आसानी से चला सकते हैं। उसी तरह यहाँ पे आपका क्या है, क्लाइंट वर्क स्टेशन के आ, ये जो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है, यह एक कोड होता है। जैसे कि हम लोग जो गूगल पे सर्च करते हैं, गूगल पे हम लोग सर्च करते हैं तो एक हमारा यहाँ पे वेबसाइट बन के सर्च होता है। जैसे हम लोग कुछ भी लिखे, कोई भी टॉपिक आप लिख कर देख लीजिएगा, तो एक क्या बनता है, एक वेबसाइट बन जाता है। वो जो वेबसाइट होता है वो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कहलाता है, जो क्या करता है कि वो सबसे पहले सर्वर में जाता है, ठीक है, सर्वर में जाता है, फिर वहाँ जब वो प्रोसेस होता है तो वहाँ से हम लोग को फिर वो वर्क करता है। वर्क करने के बाद फिर वो अपना रिजल्ट देता है। जैसे हमने लिखा सरकारी रिजल्ट, ठीक है, ठीक है, तो सरकारी रिजल्ट जब लिखा तो उसमें यूआरएल आ जाता है, ठीक है, तो वही यूआरएल जो होता है वही ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है, जिसको हम लोग दूसरे नाम से डब्लू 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 से नाम से भी जानते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब, इसको क्या बोलते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब के नाम से जानते हैं। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दूसरे फॉर्म में, G U I, graphical user interface. तो ये होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। तो I hope कि समझे होंगे कि जी यू आई कहाँ से आता है, कौन होता है, ठीक है। जैसे ही हम लोग कोई भी, अ, गूगल पे सर्च किए या पहला फ्रंट खुला, दूसरा फ्रंट खुला, तो उसमें एक यू आर एल आ जाता है, ठीक है। तो, अ, ये होता है। तो क्लाइंट की ये प्रक्रिया है और उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो बात की, यहाँ आपके बहुत सारे क्लाइंट है, ये आपके क्लाइंट है, देख सकते हैं यहाँ पे आपके क्लाइंट है, ये आपका सर्वर है, ठीक है। तो कोई भी क्लाइंट यहाँ पे क्या करेगा कि अगर हम लोग को इंटरनेट की ज़रूरत है, यदि हम लोग को कोई भी सर्च कर रहा है, यहाँ पे कोई सर्च कर रहा है, तो सबसे पहले ये क्या करेगा कि वर्क स्टेशन खोजेगा कि वर्क स्टेशन आपका कहाँ है। तो वर्क स्टेशन आपका कहाँ है, सर्वर में है, ठीक है। तो सबसे पहले ये सर्वर में जाएगा, ये सारे सर्वर में जाएंगे। और जब सर्वर में जाएगा तो ये जब अनुमति देगा, ठीक है, जब ये अनुमति देगा, यहाँ की जो द्वार होगा वो खुलेगा, तब यहाँ हमको क्या बोलेगा, उसका आदेश मिलेगा। जैसे हमने लिखा कि सरकारी रिजल्ट, तो सरकारी रिजल्ट में जो निकलता है वो पहले सर्वर में जाएगा, फिर वहाँ से हमको इंटरनेट के माध्यम से ये एक्सेस होगा, कंप्यूटर क्लाइंट हम उसको मतलब कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। क्लाइंट जो है वो उसके अपना आउटपुट प्राप्त कर सकता है। तो आई होप कि क्या होता है Client server, क्या इनके बीच की कड़ी है, मतलब किस माध्यम से। देखिए क्लाइंट और सर्वर दो नाम है, क्लाइंट अलग हो गया, सर्वर अलग हो गया, ठीक है। क्लाइंट वो होता है जो यूज करता है, और सर्वर हो गया जिसके द्वारा हमें मदद मिलती है, जिसके हिसाब से हम लोग चला सकते हैं। किसके माध्यम से चलाते हैं, तो यहाँ पे इंटरनेट के माध्यम से चलाते हैं, ठीक है। तो आई होप कि समझेंगे। आगे हम लोग बढ़ते हैं, सर्वर की प्रक्रिया क्या है सबसे पहले पढ़ेंगे। तो देखिए सर्वर की प्रोसेस, Client server architecture में सर्वर प्रोसेस एक ऐसा प्रोग्राम है जो क्लाइंट द्वारा रिक्वेस्ट किए गए कार्यों को पूरा करता है। अब जो क्लाइंट हो गया, सर्वर की प्रक्रिया पूछा है तो वही चीज़ है इसमें भी, और कोई दूसरा नहीं है। तो जैसे कि मान लीजिए यहाँ आपका हमने बता दिया कि ये आपका, ये आपका सर्वर हो गया, ठीक है, ये आपका सर्वर हो गया, ये आपका क्लाइंट हो गया, सी, ठीक है, ये आपका क्लाइंट हो गया, ये आपका क्लाइंट है, ये आपका सर्वर है। तो क्या करेगा गाइज कि ये जो सर्वर का प्रोसेस है, तो सिंपल हर यहाँ सर्वर का प्रोसेस वही करेगा कि यहाँ जो क्लाइंट जो रिक्वेस्ट भेजा है, क्लाइंट जो रिक्वेस्ट भेजा है उसको क्या करेगा, एक्सेप्ट कर, एक्सेप्ट करके और उसके रिक्वेस्ट को क्या करेगा, पूरा करेगा, जो उसके जिस, जो उसने भेजा है उसका रिप्लाई देगा, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि Client server architecture में सर्वर प्रोसेस एक ऐसा प्रोग्राम है जो क्लाइंट द्वारा रिक्वेस्ट किए गए कार्य को पूरा करता है। सिंपल सी बात वही कहा गया है। ये देखिए कि ये आपके क्लाइंट है, ठीक है, ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है, ये भी आपके क्लाइंट ही हैं और ये है आपका सर्वर। इसका कहने का मतलब ये था कि जो सर्वर का प्रोसेस है, ये सर्वर का जो प्रोसेस है भेजे गए क्लाइंट द्वारा, ये मान लीजिए क्लाइंट है, इसके द्वारा भेजे गए ये सर्वर, ठीक है, यहाँ पे भेजेगा क्लाइंट, यहाँ पे सर्वर पे जाएगा तो ये सर्च करेगा, ये क्या करेगा, ये जाने इसका पूरा यहाँ पे स्टेशन है, तो इसकी क्या करेगी, ये पे आउटपुट देगी, क्या करेगी यहाँ से फिर ये सर्वर क्या करेगा, आउटपुट देगी। माध्यम मैंने बता दिया इंटरनेट के माध्यम से। तो वही बात यहाँ पे सर्वर की प्रक्रिया में भी लिखी है, ये पूरा पढ़ लीजिएगा। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, R K study two point zero search कर लीजिए टेलीग्राम पे, वहाँ पे जाकर ज्वाइन हो जाइएगा, वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका। दूसरा हम लोग अब हम लोग बात करेंगे गाइज एडवांटेज के और डिसएडवांटेज के बारे में, ठीक है। इसमें देखिए सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि एडवांटेज क्या है। तो सबसे देखिए Client server में एडवांटेज माने उसका लाभ क्या है। प्रत्येक क्लाइंट टर्मिनल मोड या प्रोसेस में लॉगिन करने की आवश्यकता को मतलब आवश्यकता को समाप्त करने के लिए डेस्कटॉप इंटरफेस के माध्यम से कार्प मतलब कारपोरेट जानकारी तक पहुंचने का अवसर दिया जाता है। जैसे कह रहा है ये कि जब हम लोग मोबाइल खोलते हैं सबसे पहले, जैसे मान लीजिए क्रोम खोल लिया, तो क्रोम खोलने पे वो डेस्कटॉप मोबाइल में जब खोलते हैं वो डेस्कटॉप साइड में नहीं होता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, वो डेस्कटॉप साइड में नहीं होता है। आपको बताया जाता है कि कोई एप्लीकेशन जैसे डाउनलोड नहीं हो रहा है या कोई मतलब एडिट करना होता है तो उसके लिए डेस्कटॉप साइड पे जाना अनिवार्य हो जाता है। तो उसमें वहाँ पे देखिएगा थ्री बटन दिए होते हैं, उसमें क्लिक करेंगे तो लास्ट में नीचे लिखा होता है एक कि डेस्कटॉप साइड में। तो वही कह रहा है कि जो इसके आ, क्या बोलते हैं Client server के टर्मिनल मोड होते हैं, टर्मिनल मोड होते हैं, उसके प्रोसेस लॉगिन करने के लिए जो डेस्कटॉप इंटरफेस के माध्यम से कॉर्पोरेट जानकारी तक पहुंचने का अवसर दिया जाता है। ऐसे नहीं जा सकते, ऐसे मतलब वहाँ पे सीधे नहीं जा सकते हैं, उसके लिए डेस्कटॉप साइड पे जाना होता है। Client server model के लिए उपयोग किए जाने वाले एप्लीकेशन हार्डवेयर प्लेटफॉर्म या सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम की तकनीकी पृष्ठभूमि के बावजूद बनाया गया है, जो कंप्यूटर पर्यावरण प्रदान के लिए मतलब जिससे उपयोगकर्ता को क्लाइंट और क्लाइंट और सर्वर जैसे डेटाबेस एप्लीकेशन और संचार सेवा की सेवाएँ प्राप्त करने के लिए मज, मजबूर किया जाता है। फिगर देखेंगे, ये आपका Client server architecture है जो यहाँ पे आपका दिया गया सिक्योरिटी, फिर यहाँ पे डाटाबेस प्रोसेस हो गया, इम्प्रूव डाटा हो गया, ये सारे ये जितने भी दिए हैं इस तरह आप ये फिगर बना सकते हैं लाभ में कि इसके ये ये लाभ हैं जो प्रदान करता है। सिक्योरिटी प्रदान करता है, डाटा प्रोसेसिंग अच्छा है, इसको डेस्कटॉप साइड बिना ये यूज नहीं कर सकते। जो लिखना है इसमें हम लोग एडवांटेज में लिख सकते हैं, ठीक है। Client server उपयोगकर्ता प्रोसेस स्थान पर तकनीकी के बावजूद सीधे सिस्टम में लॉगिन कर सकते हैं। Client server architecture को नेटवर्क में एकीकृत स्वतः कंप्यूटर के बीच फैलाने वाली जिम्मेदारी का प्रतिनिधित्व करने वाले मॉडम वितरित किया जाता है। इसलिए Client server को अप्रभावित बनाने, समय सर्वर को प्रतिस्थापित करने के लिए, मरम्मत करने के लिए, अपग्रेड करने के लिए और स्थानांतरित करना आसान है। इस नंजार परिवर्तन को, ठीक है, इनकैप्सुलेशंस के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो ये इसके लाभ हैं बहुत सारे और पढ़ेंगे। सर्वरों के मतलब सर्वरों के पास बेहतर नियंत्रण पहुँच संसाधन है ता, ताकि यह सुनिश्चित किया जाए जा सके कि केवल अधिकृत क्लाइंट डेटा तक पहुंचा या कुशलतापूर्वक उपयोग कर सके पावर। देखिए जो हम आपको अभी जो फिगर के बारे में अभी हम आपने बात किया था उसी फिगर जो है वही उसके लाभ हो रहे हैं, तो उसी के बारे में आपको लिखने हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये आपके क्लाइंट है जिसको हमको सी से प्रदर्शित कर रहे हैं आपको, ये आपका सर्वर है जिसको हम लोग एस से प्रदर्शित कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपका ये डाटाबेस होगा जिसको हम लोग वर्क स्टेशन बोल सकते हैं, जहाँ पे पूरा काम होता है। ये आपके क्लाइंट है। अब देखिए यहाँ क्या होगा, यहाँ पे दो कड़ी है। पहली कड़ी तो ये है कि ये यहाँ से सबसे पहले क्या करेगा, सॉरी सबसे पहले क्या करेगा, यहाँ आपके जो क्लाइंट है ये पहले सबसे पहले यहाँ पे इनपुट भेजेगा, माने रिक्वेस्ट भेजेगा। क्या करेगा, ये रिक्वेस्ट भेजेगा और यहाँ पे इसको, इसको रिक्वेस्ट को क्या होगा, एक्सेप्ट किया जाएगा। एक्सेप्ट करने के बाद इसको रिस्पॉन्स मिलेगा, यहाँ पे इसको रिस्पॉन्स मिलेगा, यहाँ से इसको रिक्वेस्ट करेगा। सेम प्रोसेस दूसरा क्लाइंट करेगा। क्लाइंट नंबर ये वन है, ये टू है, ये थ्री है।
क्लाइंट सबसे पहली बात कि यहाँ से क्या करेगा, इसको रिक्वेस्ट करेगा, तब इसको इसको रिस्पॉन्स मिलेगा। सेम वही पहले क्या करेगा, रिक्वेस्ट करेगा, फिर इसको रिस्पॉन्स मिलेगा, फिर ये रिक्वेस्ट करेगा, फिर ये रिस्पॉन्स मिलेगा। तीन इसमें क्लाइंट दिखा दिए मैंने और तीन इसको क्या किए, रिक्वेस्ट भेजा गया और तीन इसको रिस्पॉन्स मिला। अब देखिए इसकी जो जिम्मेदारियां हैं, इसके जो लाभ हैं कि ये देखिए जब से यहाँ गया सर्वर के पास, तो सर्वर के पास जाएगा तो क्या करेगा ये, इसके जो जिस जो भी नाम से सर्च किया गया है, जो भी किया गया है, अगर इसे समझ में आता है तो वो चीज़ उसको प्रदान कराएगा, उसी हिसाब से उसको रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, माने जिस हिसाब से हमने रिक्वेस्ट किया है उसी हिसाब से हमको यदि रिस्पॉन्स मिलता है तो हमारा ये क्या कर रहा है, एक सही रिस्पॉन्स देना ही इसका सर्वर का काम होता है। ठीक है, तो इसी के यही सब लाभ के बारे में भी लिख सकते हैं आई होप। तो आई होप गाइज कि यह Client server architecture क्या होता है, Client server model क्या होते हैं, आपने समझा होगा। बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।